पीवीआर पे नज़र रखना है। और करेंसी को ऐसे मैंने बाय किया है 10 लॉट, लेकिन करेंसी पे आज थोड़ा साइडवेज का मामला चल रहा है। 10 लॉट मैंने करेंसी को बाय किया है। पीवीआर पे नज़र रखिएगा, पीवीआर 1293 पे ओपन हो रहा है, 1275 पर, 1275 यहाँ कहीं पे ओपन हो रहा है, <clears throat> इतना नीचे ओपन हो रहा है पीवीआर। देखिए पीवीआर कितना नीचे ओपन हुआ है ना। एक ए, हा, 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 एक ट्रेड लेते उससे पहले पीवीआर जो है ऊपर भाग गया, इससे पहले पीवीआर ऊपर भाग गया। एक ट्रेड लिया है पीवीआर में, <clears throat> हालांकि खुलते के साथ बहुत रिस्की ट्रेड है, थोड़ा संभल के करिएगा, एसएल भी कर सकता है, थोड़ा रुक जाइएगा। मैंने खुलते के साथ किया है तो देखिए मेरा 500 का लॉस भी हो सकता है। ठीक है, 1270 के स्टॉप लॉस के साथ मैंने इसको बाय कर लिया है। <clears throat> एक बार 1280 अगर ये ब्रेक करे तो पीवीआर मुझे लग रहा है एक अच्छा लेवल दिखाएगा। <clears throat> वेट करते हैं। हाँ चला चला 380 88, देखिए खुलते के साथ 82 चल रहा है, 80 चल रहा है, 81। आजा भाई, क्या हो गया? <clears throat> रिफ्रेश करता हूँ एक बार, है ना। <clears throat> रिफ्रेश किया है, बारह सौ बेरासी तिरासी चल रहा था पीवीआर, नहीं बुक कर पाया तो अभी अड़तीस उड़तीस के प्रॉफिट में दिखा रहा है। बारह सौ बेरासी तक चला गया था, हाई लगाया इसने बारह सौ चौरासी का, बुक नहीं कर पाया क्योंकि काम नहीं कर रहा था उस वक्त। एक अच्छा सात आठ सौ का प्रॉफिट दिखा रहा होगा तब, नहीं वेट करेंगे। देखिए छोटा स्टॉप लॉस लगाइए पीवीआर में, छोटा स्टॉप लॉस लगाइए और बाय कर सकते हैं। स्टॉप लॉस छोटा लगाना है, ज़्यादा बड़ा नहीं। अगर बेरासी के ऊपर निकले तो और भी अच्छा रहेगा, तो यहाँ पे मत खरीदिएगा, ऊपर लगाना बेरासी के ऊपर। अगर यहाँ पे लेते हैं तो एक छोटा स्टॉप लॉस बनेगा, 4 पॉइंट का बनेगा, लेकिन रिस्क है, रिस्क है, इस बात में भी ध्यान रखना है।
ठीक है, मेरे एसएल कट गए शायद, अभी नहीं कटे, नहीं कटे, बच गए। दस पैसे से एसएल बचा है, बारह सौ सत्तर रुपया दस पैसे चल रहा है, और कट भी सकता है, नहीं भी कट सकता है। बारह सौ सत्तर रुपया, हाँ एसएल कट गए क्या? कट गए, कट गए, कट गए, रिफ्रेश करता हूँ, कट गए, कट गए, कट गए। <clears throat> वापस रिफ्रेश करता हूँ। आठ सौ इक्यावन, कभी आठ सौ का प्रॉफिट दिखाता है, कभी आठ सौ इक्यावन का लॉस दिखाता है। एक बार रिफ्रेश करता हूँ। पीवीआर पे ही नज़र रखेंगे बस। सिनेमा हॉल सब जगह बंद हो गया क्या? हम्म, ये है पीवीआर का ट्रेड। ऑल पोजीशन पहले व्यूवर्स को दिखा दूं कि भाई मुझे एक हज़ार का लॉस हो चुका है, देख लीजिए। देखते हैं, बस एक पीवीआर का एक ट्रेड है, सौ क्वांटिटी बचा हुआ है, ये तो पता ही नहीं चल रहा है, फिर फंस रहा है, पता ही नहीं चल रहा है। आप लोग का चल रहा है क्या चार्ट? देख, पता ही नहीं चल रहा है। चार्ट चल ही नहीं रहा, पता ही नहीं चल रहा। तो वेट करते हैं। हाँ कहाँ गया? ये है, ठीक है, आया, कुछ पता ही नहीं चल रहा है, प्राइस नहीं मूव कर रहा है, क्या बताएं। नमस्कार नमस्कार, इसे चलेगा। हम्म, प्राइस मूव नहीं करता एट ए टाइम, खैर कोई दिक्कत नहीं, चल रहा है। हाँ एसीसी, एसीसी एक स्टॉक है, तो कल भी था, आज एक्सपायरी है ऐसे।
कल अडानी पोर्ट तो भयानक गिरा सर, और अडानी पोर्ट अडानी इंटरप्राइजेज दोनों जो है काफ़ी खतरनाक नीचे आया, <clears throat> काफ़ी खतरनाक। चल क्या है S C L take, okay okay check करता हूँ सर। एच सी एल टेक बड़ा दिक्कत है यहाँ, चार्ट पे मूवमेंट नहीं हो तो फिर परेशानी है। एच सी एल टेक ना, एच सी एल टेक ऐसे करेंसी तो चल ही रहा है, अपना काम कर ही रहा है वो। लॉकडाउन कहीं और लग गया है क्या, जहाँ सिनेमा हॉल ज़्यादा है? H C L tech IT sector down रहेगा, कारण कि वहाँ भी प्रॉब्लम है आ, अमेरिका में, नैस्डैक में। अभी कुछ नहीं है करंट इसमें, एच सी एल टेक में अभी ऐसा कुछ नहीं है। एक ऊपर के लेवल नौ सौ सड़सठ, नाइन सिक्सटी सेवन के ऊपर जाएगा तब बाय में चला जाएगा। यूएसडी का एसएल था हम लोगों का सेवेंटी टू पॉइंट सिक्सटी फोर का। चार्ट ही नहीं वर्क कर रहा है, करेंसी में खाली है। चलिए मामला देखते हैं क्या आ रहा है। इसके जो टारगेट होंगे, टारगेट देख लेता हूँ। टारगेट है सेवेंटी सेवन के आसपास का, सेवेंटी टू पॉइंट सेवेंटी सेवन।
<clears throat> 72.77 का। हाँ बाय के जगह पे ही पीवीआर को बाय करना है। 70 इसके ऊपर बोला था ना, 60 इसके ऊपर बाय करने, 63 के ऊपर। तो पीवीआर में ऐसे मेरा 1000 का भी है लॉस, कोई दिक्कत ऐसी बात नहीं है। 6 पॉइंट बुक कर लिया पीवीआर, ओके। पीवीआर ऊपर जाएगा और पीवीआर के टारगेट आएंगे 1300 रुपये का। पीवीआर का टारगेट जो होगा ना 1300 रुपये का, 1300 का टारगेट होगा, ये ये टारगेट होगा। और डैशबोर्ड दिखा दूँ ऑल पोजीशन, तो बावन रुपये का लॉस है, 44 का प्रॉफिट हो गया। देखिए पीवीआर में प्रॉफिट आ गया हूँ मैं। और टोटल जो है पीवीआर करेंसी में 425 का और पीवीआर में 240 का लॉस है। टोटल 71 का प्रॉफिट है, 464 हो गया, 630। पीवीआर अब भाग रहा है सर, पीवीआर भाग रहा है, देखिए, है ना, पीवीआर भाग रहा है। चौदह तेरह सौ का टारगेट होगा पीवीआर, 700 का प्रॉफिट हो गया, ऑल पोजीशन यही है, ग्यारह सौ का प्रॉफिट हो गया, 1044। 1300 का टारगेट आना चाहिए फाइनल। तेरह देखिए 781 है ना, दिन भर का टारगेट 1300 का होगा। मैंने स्टॉप लॉस लगा के वेट किया है। इधर करेंसी चल रहा है ठीक ठाक, 425 का प्रॉफिट है। एसीसी का व्यू ओके, एसीसी चेक करेंगे सर हम लोग। पीवीआर में मार लिया था हाथ किसी ने, जैसे इन्होंने मारा प्रमोद जी ने, और किसी ने एसीसी कह रहे थे ना, एसीसी कल कल से दिमाग खराब रखा है एसीसी। एसीसी अभी साइडवेज है, छोड़ देंगे एसीसी को। एसीसी अगर अठारह सौ पंचानवे अगर ऊपर कटता है अठारह सौ पंचानवे, देन हम बाय नहीं, अठारह सौ उन्नीस सौ के ऊपर निकलेगा तो बाय करेंगे, टारगेट होगा 1910 का। अभी साइडवेज है तो छोड़ देंगे, सेल करेंगे 1885 के नीचे निकलेगा तो सेल करेंगे। इस टाइम कुछ नहीं करेंगे, इस टाइम वेट करेंगे। प्रॉफिट बुक कर लिया यशवंत जी ने, बहुत बढ़िया। किसमें, पीवीआर में सर? ओके ओके ठीक है सर, नो प्रॉब्लम, बढ़िया। 1300 दिन भर का फाइनल टारगेट पीवीआर में 1300 का होगा।
तीन सौ पचास। पीवीआर में दिन भर का टारगेट तेरह सौ का है और तेरह सौ, हाँ तेरह सौ आना चाहिए पीवीआर को, ऐसा तो कोई ख़राब नहीं दिख रहा है, पीवीआर तेरह सौ आ जाना चाहिए। तेरह सौ, बारह सौ पचासी जो कि आज का हाई है, अब पहला टारगेट वापस वही होगा और दूसरा होगा तेरह सौ। तो हम वेट करेंगे पीवीआर को। अच्छा ऑल पोजीशन अभी व्यूवर्स को दिखा दूं, ग्यारह सौ का प्रॉफिट थे तो अभी हम ग्यारह सौ के लॉस में भाई, क्यों? क्योंकि पीवीआर थोड़ा नीचे आ गया, तो तेरह सौ अस्सी का लॉस है पीवीआर में और तीन सौ पचास का प्रॉफिट है करेंसी में, तो, तो नौ सौ नब्बे का लॉस बचा, सात सौ बीस बचा, चार सौ नब्बे बचा लॉस, देखिए सात सौ बीस ऐसे। तो ये चलता रहेगा दिन भर, दो ही ट्रेड है पीवीआर और करेंसी बस। तो वेट करेंगे। तेरह सौ का ये फाइनल टारगेट होगा, मैं यहाँ पे लिखना चाहूँगा। पीवीआर का एसएल सर लोएस्ट पॉइंट बारह सौ पचपन, फाइनल टारगेट तेरह सौ, ये मैंने लिख दिया फाइनल टारगेट तेरह सौ, ये लाइन जो है मेरा टारगेट होगा। <clears throat> वेट करेंगे। एमजीएल ओके चेक करेंगे सर हम लोग एमजीएल को। करेंसी पे भी ध्यान रखिए, पीवीआर को तो छोड़ ही दिया, उसको भूल गया मैं, अब उसका बाद में देखेंगे उसको। तीन सौ पचास का इधर चल रहा है। एमजीएल है आपका, चेक करते हैं एमजीएल। एमजीएल <clears throat> क्या है एमजीएल, ऐसा तो क्या दिख रहा है एमजीएल में अभी एक सपोर्ट है इसके पास नीचे ग्यारह सौ चालीस का, ठीक है कोई बात नहीं। देखिए बाय करेंगे ग्यारह सौ पचपन छप्पन के ऊपर, ग्यारह सौ पचपन छप्पन के ऊपर बाय करेंगे पीबी इसको एमजीएल को। Adani enterprises okay ma'am check करता हूँ। Adani enterprises, Adani enterprises, Adani enterprises करिए, बिल्कुल करिए। छोटा सा स्टॉप लॉस लगाइए अडानी इंटरप्राइजेज में। छोटा सा स्टॉप लॉस क्या दस पॉइंट का स्टॉप लॉस है, बहुत बड़ा <laughs> स्टॉप लॉस है, सॉरी स्टॉप लॉस बहुत बड़ा है, बाइंग है लेकिन स्टॉप लॉस बहुत बड़ा है अडानी इंटरप्राइजेज में। अरे एमजीएल को पचपन छप्पन के ऊपर बाय कर सकते हैं।
छप्पन के ऊपर ज़्यादा अच्छा रहेगा। <clears throat> ओके, एसएल बड़ा है, हाँ मैम वो एसएल बड़ा है उसका। करेंसी तो शानदार ठीक है, ऊपर sixty seventy five, seventy five का टारगेट, सेवेंटी एट का टारगेट, ये सब टारगेट। <clears throat> वेट करेंगे। समय कितना हो रहा है? समय हो रहा है नौ बज के चालीस मिनट और बयालीस सेकेंड। एम जी एल बारह सौ छप्पन के, ग्यारह सौ छप्पन के ऊपर, सॉरी। <clears throat> देखिए एम जी एल ग्यारह सौ छप्पन, ग्यारह सौ बासठ का टारगेट है और देन ग्यारह सौ अड़सठ का। पीवीआर का एक लेवल बता रहा हूँ, बारह सौ पचहत्तर, बारह सौ पचहत्तर पीवीआर का लेवल। अगर वो पीवीआर ब्रेक करता है बारह सौ पचहत्तर, देन अच्छा टारगेट आपको फिर अच्छा रिजल्ट दिखाएगा। पीवीआर कहाँ गया? पीवीआर यहाँ अभी नीचे है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, थोड़ा लॉस में होऊंगा, कोई टेंशन नहीं है उसमें। तो चौदह पंद्रह सौ का लॉस में होगा, पंद्रह सौ के लॉस में कोई दिक्कत नहीं है। वेट करेंगे हम, थोड़ा वेट करेंगे। बारह सौ पचहत्तर, बारह सौ पचहत्तर अगर ये ब्रेक कर गया एक बार तो आप देखेंगे पीवीआर वापस बारह सौ पचासी और तेरह सौ के भी टारगेट दिखाएगा।
तो मेरा यही दो ट्रेड रहेगा, ज़्यादा ट्रेड नहीं करना। अच्छा, एक खुशखबरी ये है कि कल है शुक्रवार, फ्राइडे, और कल होगा लास्ट वीकेंड, माने कल मार्केट बंद हो जाएगा और मार्केट उसके बाद तीन दिन बंद रहेगा, पता है आपको, एकदम छुट्टी छुट्टी है। कल फ्राइडे के बाद मार्केट बंद होगा, सैटरडे संडे, और उसके बाद मंडे को भी होली है तो उस दिन छुट्टी बंद रहेगा, सोमवार को भी बंद रहेगा मार्केट, मतलब लंबा छुट्टी है, मज़ा आ जाएगा। पीवीआर क्लब बारह सत्तर फिफ्टी देन टारगेट बारह सौ इक्यासी, वाह बढ़िया। वो बस वही है मेरा बारह सेवन पचहत्तर। एक बार हाँ बोलिए प्रमोद जी। हाँ बोलिए सर, आपको बोलने से कोई रोक सका है आज तक? जिस दिन मार्केट बंद रहता है उस दिन दिन खा, दिन खाली खाली लगता है, दिल खाली खाली नहीं लगता है, दिन खाली खाली लगता है। तो दिन खाली खाली से लगता है कि सर आप लोग को ना जुआ खेलने का आदत हो गया, अड्डा जमा नहीं, आज अड्डा ही नहीं जमा, जुआ कहाँ खेलेंगे, तो मन नहीं लगेगा, है ना। <clears throat> हाँ नशे जुआरी लोग को तो ऐसे ही लगता है ना, अड्डा जिस दिन नहीं लगता है तो उसको मन तो ऐसे भी नहीं लगता है। This is my this is my business not जुआ। तो बिजनेस में जब आप काम करते हैं प्रमोद जी तो छुट्टी लीजिएगा कि नहीं लीजिएगा? अगर बिजनेस समझते हैं, काम समझते हैं, तो काम में छुट्टी तो मिलना चाहिए ना। काम में जब छुट्टी मिल रहा है तो आप कहते हैं नहीं नहीं चाहिए छुट्टी। हाँ, Tata Steel buy side, okay Tata Steel check करता हूँ सर। देखिए जि, जितना मेहनत से आप काम करते हैं ना, उतना ही मेहनत से, उतना ही तल्लीनता से आपको छुट्टी भी लेना चाहिए, तभी ना एनर्जी आएगा सर आपको काम करने का, फिर एनर्जी कहाँ से आएगा।
हर रोज मुझे कुछ सीखने को मिलता है, इसलिए एक्साइटमेंट रहता है। एक्साइटमेंट यहाँ क्या हो रहा है? एक्साइटमेंट 620 का स्टॉप लॉस लगाइए, लेकिन याद रखिएगा अभी नहीं लेना, जब ये वापस, अभी एक बार ये 620 को टच करेगा, ठीक है, एक बार ये 620 को टच करेगा, हमें तब नहीं लेना है, जब ये वापस 620 से ऊपर भागेगा ना तब लेंगे। एक बार भी 620 को टच करने दीजिए, ठीक है, 620 से जब ये वापस टच करके घूमेगा तब 620 का स्टॉप लॉस लगा के कर लीजिएगा। A L C, A C C sell side खोल रहा है, तो ए सी सी का टारगेट तो बताया था आपको, 85 के नीचे से ये सेल करने के लिए बोला था, तो किया ना, 85 के नीचे बताया था ना, हाँ 85 के नीचे ही तो बोला था, तो 77 का लो लगा दिया एसीसी, है ना, यस। हाँ सर टाटा स्टील ही बोल रहा, ओ टाटा स्टील, टाटा कंज्यूमर खोल दिया मैंने, मेरा दिमाग हैंग हो गया। किधर है टाटा स्टील यहाँ? तो प-, उसमें एसीसी में प्रॉफिट हाँ करिए ना, स्टॉक बाय करिए, टाटा स्टील को बाय करिए, करिए ना बाय, कोई दिक्कत नहीं है, बाय करिए आराम से। आ, स्टॉप लॉस लगा लीजिए इस कंडीशन में भी 702 रुपये का ऐसा लगाइए। और क्या है एसीसी, एसीसी तो अच्छा है, एसीसी तो आपको प्रॉफिट दिया सर, 10 पॉइंट तो दिया, 8 पॉइंट बुक किया एसीसी में, नीचे तो आया था कितना 77 तक। ठीक है, वेट करेंगे। देखिए ये 72 का हाई लगाया है, क्या है कैन आई लीव, हाँ यशवंत जी आपका हो गया तो निकल जाइए। आप सेल साइड में जाना चाह रहे हैं आईसीसी में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसका लॉजिक समझिए थोड़ा रिस्क है, कारण बैंक निफ्टी है बिल्कुल लोअर पर, 33,000 का इसका इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, 33,000 ये लगभग यहाँ आ गया, ठीक है, और उसी के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो अगर इसको बाउंस होना है ना तो बिल्कुल परफेक्ट जगह पे ये बैठा है, 20-25 पॉइंट और नीचे आएगा, उसके बाद यहाँ से ये बाउंस कर जाएगा। अगर ये बाउंस कर गया बैंक निफ्टी ना तो आपका आईसीआईसीआई बैंक भी ऊपर भाग जाएगा, ठीक है। तो जो सेल में रहेंगे ना वो प्रॉब्लम में आ जाएगा, इसलिए अभी मत करिए सेल में और वेट कर लीजिए थोड़ा, मार्केट बहुत नीचे है, ओवर सोल्ड में चला गया है, तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए इसके मूवमेंट सही होने का।
निफ्टी भी 14,400 पर है, तो मुझे नहीं लगता है कि 14,400 को अब ये तोड़ेगा। ज़्यादा से ज़्यादा 20-25 पॉइंट ये भी नीचे आएगा, फिर वहीं से घूमता रहेगा, फिर ये ऊपर कवर करेगा। एक्सपायरी है ना, आज है एक्सपायरी, और याद रखिए एक्सपायरी अगर है तो ये, और वो भी मंथली एक्सपायरी है, आपको पता है मंथली एक्सपायरी है, तो ये जो शॉर्ट बना हुआ है ना वो कहीं ना कहीं कवर तो करेगा ले जाके, कवर अगर कर जाता है तो ऊपर भाग जाएगा। इसलिए यहाँ पे शॉर्ट बनाना रिस्की है और बाय करने का हिम्मत नहीं होगा, कारण कभी भी उछल सकता है ऊपर, कभी भी उछल सकता है, सेल नहीं कर सकते क्योंकि कभी भी उछल सकता है, नीचे है। तो इससे अच्छा है अभी थोड़ा वेट कर लेंगे हम लोग, है ना। तो करेंसी जो चल रहा है, जो करेंसी चल रहा है हम लोग का, देखिए आराम से करेंसी चल रहा है, हम इसी में एंजॉय करेंगे, क्या दिक्कत है सर, हम इसी में एंजॉय करते रहेंगे, करेंसी में एंजॉय करेंगे। देखें करेंसी चल रहा है तो जिनका करेंसी में है एंजॉय बनते बने रहिए, क्योंकि भाई नहीं आपको लेवल नजर आ रहा है, हम लोग को भी लेवल दिख रहा है कि ओवरसोल्ड हो गया मार्केट अभी इंट्राडे में ओवरसोल्ड है, बाउंस कभी भी कर सकता है, अचानक से बाउंस करेगा, अचानक से बाउंस करेगा तो सारे ऐसे सेल वाले काट देगा वो, तो हिम्मत नहीं है सेल करने का। बाय इसलिए नहीं कर पा रहा हूँ कि अंदर में आज एक्सपायरी का लेके थोड़ा सा ये भी है कंफ्यूजन कि पता नहीं रोल ओवर होगा तो नीचे भागेगा, तो थोड़ा सा वेट कर लेंगे डायरेक्शन का। पीवीआर का जो बात बता रहा हूँ कि पीवीआर अगर 1275 को ब्रेक करेगा देन ये फिर आपको टारगेट 1285 और 1300 का टारगेट भी आराम से दिखाएगा। पीवीआर अगर 1275 ब्रेक करता है तो 1275 और करेगा, टाइम लेगा लेकिन वो करेगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, वेट करेंगे। आप लोग का क्या क्या ट्रेड लगा हुआ है? पीवीआर, पीवीआर सिर्फ, ओके। करेंसी से निकल गए क्या आप लोग प्रॉफिट बुक करके? करेंसी से निकल गए क्या?
बारह सौ पचहत्तर, बारह सौ पचहत्तर पीवीआर ब्रेक करेगा, बहुत फास्ट मूवमेंट बारह सौ पचासी और देन तेरह सौ का टारगेट। तेरह सौ का टारगेट तो खैर दिन भर का होगा, लेकिन बारह सौ पचासी उसका, हालांकि बारह सौ पचासी एक बार टच कर चुका है, वहां से रिजेक्शन मिला है, तेज बाउंस करेगा, वेट कर लेंगे। करेंसी तो जा रहा है सेवेंटी सेवेंटी फाइव के टारगेट की तरफ धीरे धीरे। कहाँ आज एक सुना कि खबर, एक कौन सा और इलाका है महाराष्ट्र में, वहाँ संपूर्ण लॉकडाउन लग रहा है, टोटल लॉकडाउन। आज तो कुछ देर एनी क्या है, टेन डिस्ट्रिक्ट में, टेन डिस्ट्रिक्ट में लग रहा है, बाप रे बाप। आज तो सुना कि सुबह में देख रहे थे हम लोग जब प्री ओपन चल रहा था, तो करंट ये एनईसी भी इंडिया ओपन नहीं हो रहा था, एनईसी इंडिया के वेबसाइट पे भी काम नहीं हो रहा था, वो भी हैंग हो गया था, पता नहीं। <clears throat> किसी को मिला क्या, किसी को मिला क्या वो नज़ारा टेक, नज़ारा टेक मिला क्या? मेरा तो पेंडिंग है दिखा रहा है, पता नहीं। वैसे अच्छा स्टॉक तो अच्छा, अच्छा कंपनी तो मिलता नहीं है ना, अच्छा कंपनी तो मेरे किस्मत में लिखा है कि ना तुमको तो नहीं देने वाले, अलॉटमेंट नहीं हुआ। अब आजकल देखता हूँ कि allotment in Punjab motor bike ban हो गया, लॉकडाउन, बैंक बंद हो गया, अरे राम ये हो गया। तो जो अलॉटमेंट का डेट देता है आजकल उस अलॉटमेंट डेट पे नहीं इशू करता है क्या? ये, ये लोग भी छुपा छुपी खेलता है क्या? ये लोग भी च-, पकड़न पकड़ाई छुपा छुपाई खेलता है। बुझो तो जाने, बोलेंगे हम दो तारीख को देंगे, पाँच तारीख को अलॉट करेंगे, बुझो तो जाने नहीं।
ऑल पोजीशन दिखा दूँ व्यूवर्स को, काफ़ी देर से नहीं दिखाया। 570 का लॉस में हूँ, जिसमें कि 1210 का लॉस है हमारा पीवीआर में और करेंसी में 675 का प्रॉफिट है, तो टोटल 500 के लॉस में हूँ। 500-600 का लॉस कोई ख़ास लॉस तो नहीं है सर। कल भी साढ़े चार हज़ार लास्ट में करेंसी ज़बरदस्त एंट्री किया, करेंसी में सारा टारगेट अचीव करके करेंसी गया। पीवीआर जाएगा बारह सौ पचासी तेरह सौ, ये दो टारगेट तो मुझे मिलेंगे। तेरह सौ तो खैर दिन भर का टारगेट है, तो वेट करेंगे हम और उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> बहुत बढ़िया पीडी लाइट बुक कर लिया, बहुत सुंदर। और अरविंद जी, पंजाब में बैंक भी बंद करवा दिया आप बोल रहे हैं, क्या क्या बंद करवा रहे हैं, मोटर बाइक सब भी बंद हो गया। एमजीएल चार पॉइंट, हाँ एमजीएल का काम कर लिया ना, एमजीएल से ये किया छप्पन चार साठ, साठ का हाई ये लगा, चार का तो दो पॉइंट ऊपर जाना तो गया ही नहीं, बासठ का टारगेट दिया ही नहीं, ये तो यार ये कर दिया। क्या है क्या है क्या है, sale side Thakur ji, okay. Bangkok Songkran festival close हो गया, अरे हमारा लेवल एक्टिवेट हो गया पीवीआर। ओके मनोज जी, वेट करेंगे पीवीआर में हम लोग, हम लोग तो वेट ही कर रहे हैं ना, हम लोग तो पीवीआर में अच्छे से वेट ही कर रहे हैं ना। तेरह सौ का लॉस में ऑल पोजीशन अगर दिखाएं तो सात सौ का लॉस में, सात सौ अस्सी, तो कोई टेंशन ही नहीं है, वेट करेंगे। एक टारगेट ये है और एक टारगेट ये है, एक टारगेट ये है, ये है फर्स्ट टारगेट, फर्स्ट टारगेट बारह पचासी, ओके, और वो है फाइनल टारगेट तेरह सौ। बारह सौ पचहत्तर के ऊपर निकलेगा, देन ये आपको तुरंत दस पॉइंट वहां से रैली मारेगा।
छः सौ के लॉस में हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, डोंट टेंशन, वेट करेंगे। मार्केट नहीं जाना चाहिए इसके नीचे। देखिए यहीं पे बहुत ही अच्छे तरीके से चौदह हज़ार के पास से बाउंस कर रहा है, इसलिए मैंने आप लोग को सेल के लिए बोला, उस वक्त आप लोग सेल पूछे तो मैंने सेल मना कर दिया। और आईसीआईसीआई बैंक भी पूछा था आपने सेल के लिए, मैंने मना कर दिया। आईसीआईसीआई बैंक ये तो प्रूव है, आईसीआईसीआई बैंक ये तो देखिए अगर मना नहीं करता तो आपके असल कट जाते कि नहीं करते, विथ लॉजिक समझाया कि नहीं कर सकते हम लोग यहाँ पे बाय, है ना, कारण कि मामला गड़बड़ है, काफ़ी नीचे के लेवल पे ऑलरेडी मार्केट है, इसलिए नहीं कर सकते। साढ़े तीन point S C L T one is to one, S C L target, S C L का टारगेट होगा मैम सिक्सटी टू के ऊपर बाइंग दिया है ना, आ, तो सिक्सटी टू के ऊपर सिक्सटी सिक्स का टारगेट होगा और सिक्सटी सेवेंटी का टारगेट होगा। सिक्सटी सिक्स तो आने ही वाला है एस सी एल टेक, बिल्कुल आने ही वाला, सिक्सटी सिक्स का एक टारगेट तो आने ही वाला है। सिक्सटी टू पर ही ना बाय किया है, छोटा सा स्टॉप लॉस है, सिक्सटी सिक्स आएगा, सेवेंटी के टारगेट भी आएंगे। हाँ ओके ठीक है मैम, ओके ओके। बारह सौ पचहत्तर, बारह सौ पचहत्तर पीवीआर का लेवल याद रखिए, ब्रेक क्लोज कर गया उसके ऊपर बारह सौ पचहत्तर के ऊपर, देन पीवीआर आपको फिर बड़े टारगेट दिखाएगा। हालांकि करेंसी थोड़ा नीचे आ गया है, करेंसी में पचहत्तर का प्रॉफिट चल रहा है मात्र, और एसएल कट गए करेंसी में। देखिए एसएल कट गए, ट्रेलिंग एसएल कट गए करेंसी में भाई, जो मैंने ट्रेल किया था वो कट गए, तो पचहत्तर का कहाँ छः सौ का प्रॉफिट हो रहा था, कहाँ मात्र पचहत्तर का प्रॉफिट में निकला हूँ, मात्र पचहत्तर के प्रॉफिट में, ठीक है। तो यही है अभी तक का ऑल पोजीशन बारह सौ का। अब सिर्फ एक ही ट्रेड है, वो है पीवीआर, वेट करेंगे पीवीआर में, धीरे धीरे थोड़ा टाइम लेगा, थोड़ा धीरे धीरे चलेगा, लेकिन जाएगा दिन भर। S C L tech first target done, book करिए प्रॉफिट, और सिक्सटी सेवन का हाई लगा, बुक कर लिया ना, ओके बढ़िया है। हम्म।
वेट करेंगे, 70, ठीक है। ये अच्छा चल रहा है। और इधर हम लोगों का पीवीआर कहाँ गया, सिनेमा हॉल, ये अटका हुआ है 72 के आसपास में, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से बैठ वेट करेंगे हम लोग। क्या लगता है जाएगा? तैयारी है, ओके, जाने का तैयारी है इसका ना। वेट करेंगे, वेट करेंगे, बस वेट ही कर सकते हैं, पेशेंस रखेंगे, थोड़ा वेट करेंगे। एक झटका आएगा, 1275 के ऊपर भागेगा, तुरंत से 1285 का टारगेट आएगा। बस 1275 लेवल नोट रखिए, 1275, चौहत्तर, चौहत्तर पचहत्तर टच करता है, टच ही नहीं करता है, माने टच करता है सस्टेन नहीं करता, वहीं से रिजेक्ट हो जाता है। 75 टच तो किया है लेकिन सस्टेन नहीं करता है। 1280 100% मनोज जी लिख रहे हैं, टच करता ही नहीं है, टच करता है सस्टेन नहीं कर रहा। 1275, 1275 सस्टेन किया तो तुरंत से 1285 ठोकेगा, 80 85 फटाक से दे देगा। 1275, 1275, 1275, छोड़ दो ऊपर 1275, दिखाओ जलवा। वेट करेंगे, ब्रेक करेगा, करो करो, 1275 को तोड़ो, उसके ऊपर क्लोज करो तो मजा आ जाएगा। टच करता है सस्टेन नहीं करता है 1275, ये बड़ी बात है। यहाँ से भागेगा बहुत फास्ट ऊपर की तरफ। 63 का ऐसा लगा लीजिए, 63 64 यही सब।
दो टारगेट है, तेरह सौ का, बारह सौ पचासी का। हाँ अब ब्रेक किया किया, सस्टेन करे तब ना किया। चलो चलो चलो, तीन सतासी, चलो चलो चलो, दो सौ का लॉस बचा इसमें। अच्छा ओवरऑल जो लॉस होगा कितना होगा, एक सौ पैंसठ रुपये का है, देखिए मात्र एक सौ पैंसठ का, वो भी करेंसी नीचे आ गया तब, नहीं तो प्रॉफिट में थे। चलो शाबाश, दिखाओ जलवा, सस्टेन कर जाओ, क्लोज कर जाओ उसके ऊपर तो मज़ा आ जाए। बारह पचहत्तर के ऊपर, सतहत्तर, हाँ चलो शाबाश, दो अस्सी मारो फटाक से, फिर पचासी मारो, हाँ शाबाश। सुन रहा बात, नहीं सुनता है, <clears throat> सुनेगा सुनेगा सुनेगा, देखिए नहीं सस्टेन करता, पचहत्तर को सस्टेन ही नहीं कर पाता है, सस्टेन ही नहीं कर पाता है पचहत्तर के पास। बहुत तगड़ा चीज़ है पचहत्तर, मैंने एकदम लाइन लिख दिया पचहत्तर पर तो पचहत्तर पर वो ब्रेक हो जाए, उसके ऊपर क्लोज हो जाए, बस मामला सेट हो जाएगा। तो वेट करेंगे, थोड़ा टाइम लगेगा, कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों समय हो रहा है दोस्तों ग्यारह बज के पैंतीस मिनट और चौ-, चौंतीस सेकेंड। और देखिए मैंने एक ट्रेड पहले मैंने ऑल पोजीशन दिखा दूँ। देखिए मैंने बैंक निफ्टी का कॉल लिया हुआ है तैंतीस हज़ार दो सौ का, पचहत्तर क्वांटिटी यानी कि तीन लॉट लिया है, जिसमें कि मुझे एक सौ चौवालीस के आसपास का प्रॉफिट हो रहा है सौ रुपये का। पीवीआर का पोजीशन जो है सत्ताईस सौ के लॉस में हूँ, सत्ताईस सौ पचास का ओवरऑल। करेंसी मेरा कॉस्ट टू कॉस्ट खत्म हो गया पचहत्तर के प्रॉफिट के साथ। तो जो दो ट्रेड है, बैंक निफ्टी का कॉल ऑप्शन एक्सपायरी की वजह से लिया हुआ है, दो सौ चार का प्रॉफिट चल रहा है, फिफ्टी के आसपास का एवरेज प्राइस है, और पीवीआर में सत्ताईस सौ का लॉस चल रहा है। तो पहले पीवीआर भी आपको मैं दिखा दूँ, ये है पीवीआर का ट्रेड। तो स्टॉप लॉस मेंटेन करके बैठा हुआ, हालांकि नीचे आया लेकिन मेरा स्टॉप लॉस के पास तो नहीं आया, मैं वेट कर रहा हूँ फिलहाल। तो मुझे पीवीआर में उम्मीद है कि ये ब्रेकआउट देगा बारह सौ पचहत्तर, जो कि मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि बारह सौ पचहत्तर के ऊपर जैसे ही ये क्लोज करेगा एक टारगेट बारह सौ पचासी से तेरह सौ का देगा, ये दिन भर का टारगेट होगा। फिलहाल वेट करना पड़ेगा। और जो कॉल ऑप्शन लिया है वो ठीक ठाक चल रहा है, चौरासी का प्रॉफिट है। कॉल ऑप्शन में अगर टारगेट की बात करें तो वन फिफ्टी, एक सौ पचास रुपये तक का एक टारगेट मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि एक सौ पचास तक यहाँ आना चाहिए। अगर यहाँ से एक सौ पचास तक भी आता है तो मुझे यहाँ से सौ पॉइंट मिलेंगे और तीन लॉट मैंने लिया हुआ है पचहत्तर, तो लगभग साढ़े सात हज़ार का प्रॉफिट होगा। लेकिन बीच में मैं पचास क्वांटिटी को बुक कर लूँगा, दो लॉट को बुक कर लूँगा। अगर ये ऊपर सौ तक पहुँचता है तो पहले दो लॉट में बुक कर लूँगा।
तो वेट करूँगा, कॉल ऑप्शन लिया है। मेरे ख्याल से मार्केट काफ़ी नीचे आया है। निफ्टी, बैंक निफ्टी बत्तीस हज़ार तैंतीस हज़ार के लेवल को टेस्ट कर लिया, साथ ही बत्तीस हज़ार सात सौ पचास आ गया वहाँ से। अब यहाँ से नीचे नहीं जाना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट लेवल है। कल का जो मैंने निफ्टी एनालिसिस करके दिया था और बैंक निफ्टी, जिसमें मैंने कहा भी था कि ये लेवल अब इसके पास अभी है नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा अगर गिरेगा तो ये फिर बत्तीस हज़ार दो सौ के लेवल आएगा, लेकिन उसके पहले बत्तीस हज़ार सात सौ आठ सौ के लेवल को टच कर सकता है। तो उसी लेवल पर आप यहाँ देखिए बिल्कुल सपोर्ट के पास यहाँ पर उसी लेवल से आया है, तो यहाँ से ये बाउंस करने की कोशिश कर रहा है। तो मेरे ख्याल से अब यहाँ से काफ़ी हो गया, इसको अब नीचे नहीं जाना चाहिए, यहाँ से कवर करके ऊपर जाना चाहिए। अगर ये कवर ऊपर करता है तो मेरा पीवीआर भी प्रॉफिटेबल ट्रेड में कटेगा, और बाकी तो बैंक निफ्टी में आप प्रॉफिट यहाँ देख रहे हैं दो सौ चालीस, दो सौ छप्पन का प्रॉफिट चल रहा है, तो इसका भी सौ डेढ़ सौ पॉइंट यहाँ से कैच हो सकता है। तो वेट करेंगे इसके लिए, देखते हैं क्या रिजल्ट आता है इसमें दोस्तों। अभी रिकॉर्डिंग पॉज करता हूँ। नमस्कार दोस्तों, आ, समय एक बज के बावन मिनट पैंतीस सेकेंड। देखिए बत्तीस हज़ार सॉरी तैंतीस हज़ार दो सौ का जो कॉल लिया था उसको कट कर दिया लॉस में, लेकिन आपके सामने बत्तीस हज़ार छः सौ का कॉल ऑप्शन आप देख रहे हैं, चालीस हज़ार बयालीस हज़ार का प्रॉफिट चलता हुआ आपके सामने में ज़बरदस्त प्रॉफिट आया दोस्तों। एक समय तो पचा-, पचपन हज़ार के ऊपर आ गया था, मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया। ये ऑल पोजीशन दिखा दूं पहले आपको। देखिए ऑल पोजीशन बैंक निफ्टी बत्तीस हज़ार छः सौ के कॉल में चल रहा है, चालीस हज़ार का प्रॉफिट, चालीस हज़ार का, इकतालीस हज़ार का, और करेंसी में पचहत्तर का प्रॉफिट बुक किया था बस। और बैंक निफ्टी दो सौ का बत्तीस हज़ार तैंतीस हज़ार दो सौ का कॉल में लॉस हुआ, जो कट कर दिया मैंने। लॉस क्या हुआ, कट कर दिया, नहीं लॉस नहीं कट करता तब भी मैं प्रॉफिट में रहता, लेकिन मैंने कट कर दिया, थोड़ा नज़दीक कर ले लिया मैंने स्ट्राइक प्राइस। इसके वजह से जो मुझे अच्छा प्रॉफिट बना, और एक समय तो ऊपर था, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट था दोस्तों। समय एक बज के तिरपन मिनट बीस सेकंड, मतलब साठ सत्तर हज़ार के आसपास का प्रॉफिट हो चुका है, थोड़ा नीचे आ रहा है। तो मैं धीरे धीरे बुक करता, कितना लिया था, दो सौ लॉट लिया था, दो सौ लॉट लिया था, और ये मस्त प्रॉफिट मेरा बन गया है, छब्बीस हज़ार का प्रॉफिट हो गया। तो मुझे लगता है अब प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। ये देखिए आपको मैं दिखा दूँ, पीवीआर में छः हज़ार का लॉस, सबसे बड़ा लॉस पीवीआर का हुआ है, लेकिन बैंक निफ्टी में बयालीस हज़ार का प्रॉफिट कॉल ऑप्शन, जो कि मैं निफ्टी एनालिसिस डालता हूँ, बैंक निफ्टी एनालिसिस डालता हूँ, उसी के बल पे मैंने लिया था कि मार्केट अब इसके नीचे नहीं जाना चाहिए। मैंने अपने लाइव सेशन में भी लोगों को बताया था कि भाई इसके नीचे मार्केट नहीं जाएगा, टेंशन नहीं लीजिए। हाँ सौ डेढ़ सौ पॉइंट जाएंगे, नो प्रॉब्लम, लेकिन जो एक लेवल लगा रखे थे बत्तीस हज़ार तीन सौ वाली जो लेवल मैं बता रहा था वो लगभग लगभग उसने टच कर दिया और फिर वहाँ से बाउंस किया, और वहाँ से जब बाउंस किया तो मैंने फिर पकड़ा है बत्तीस हज़ार ये छः सौ के कॉल ऑप्शन को, और इसने ज़बरदस्त प्रॉफिट बना के मुझे दिया, ज़बरदस्त प्रॉफिट बना के दिया है। अ, समय वही एक बज के चौवन मिनट हो रहा है और छियालीस सेकंड, तो अच्छा प्रॉफिट बन गया। और मैंने देखिए निफ्टी बैंक निफ्टी जो वीडियो बनाता हूँ ना, उसी के बल पे मैंने बोला था भाई नीचे के लेवल आएगा, फिर वहाँ से बाउंस करेगा। पोजीशन आप देखिए पच्चीस हज़ार छब्बीस हज़ार के आसपास। अब क्या चाहिए, एक्सपायरी डे मजा आ गया, काफ़ी अच्छा इंटरटेन हुआ ट्रेड। मैंने भी जी भर के किया, पेट भर के ट्रेड किया, जिसको कहते हैं ना पेट भर के ट्रेड करना, पेट भर के ट्रेड किया है। मतलब कहने का मतलब है आज मैंने, अ, पीवीआर को बाय किया लेकिन पीवीआर ने कमीने ने मुझे छः हज़ार का लॉस दे दिया। खैर वो लॉस दिया कोई बात नहीं, उसके जगह पे पैंतालीस हज़ार का प्रॉफिट भी बन रहा है, इससे कोई दिक्कत वाली बात मुझे नहीं। देखिए और भी ऊपर चला जाएगा, फिर से ऊपर जाएगा, सात आठ सौ आठ सौ के ऊपर चला जाएगा आज बैंक निफ्टी। देखिएगा ये बत्तीस हज़ार छः सौ का समय एक बज के पचपन मिनट पच्चीस सेकंड, समय देखते रहिए बीच बीच में। ये जो है ना आठ सौ के ऊपर चला जाएगा, मतलब कॉल ऑप्शन जो है पाँच सौ साठ पे जो चल रहा है आठ सौ एट हंड्रेड के ऊपर जाने के चांसेस बन रहे हैं, मुझे दिखाई दे रहे हैं कि ये यहाँ पे जाएगा। पोजीशन आपके सामने इकतीस हज़ार हो चुका है, बत्तीस हज़ार हो चुका है। देखिए सारे चीज़ आपके सामने, मैं एक एक चीज़ डिटो सामने में लेता हूँ, लोग ट्रेड करते रहते हैं साथ, उनको भी बोला था कि भाई आपको यहाँ पर से बेचना नहीं है, खरीदने की कोशिश करना है, है ना। तो यहाँ पे अगर किसी ने खरीदा होगा तो एक अच्छा प्रॉफिट बना होगा कॉल ऑप्शन में, पाँच सौ बिरानवे, पाँच छः सात सौ आठ सौ आज इसको कोई रोकेगा नहीं है। जिस तरह का नीचे ओवरसोल्ड मार्केट है और जिस तरह का एक्सपायरी का आ रहा है मामला, वहाँ से शॉर्ट कवरिंग तेज़ी से देखने को मिला, मुझे लग रहा है मस्त प्रॉफिट बनेगा। तो बयालीस सैंतालीस हज़ार अड़तालीस हज़ार हो चुका है बैंक निफ्टी। समय एक बज के छप्पन मिनट दस सेकंड। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल RK TRADING, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के। तो सैंतालीस हज़ार के प्रॉफिट के साथ बना हुआ, देखते हैं कहाँ तक अभी जाता है, और भी ऊपर जाना चाहिए। इकतीस हज़ार का प्रॉफिट हो चुका है। एक समय साठ हज़ार था, जब नीचे आया तब मैंने फिर ऑन करके मैं आप लोगों को अपडेट कर रहा हूँ, तब तक मैं थोड़ा लेट हो गया, नीचे आ गया, खैर कोई दिक्कत नहीं। अभी देखते हैं क्या होता है, सब चल रहा है, बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, इंजॉय कर रहे हैं हम लोग। और सात आठ सौ के आसपास जाएगा, लेकिन मैंने दो सौ लॉट लिए थे। कितने लिए थे? दो सौ लॉट, डेढ़ सौ लॉट बुक कर चुका हूँ। अगर मैं वो दो सौ लॉट बुक नहीं करता, जैसे ही वो आप देख रहे हैं ना कि एक छोटा सा ई एम आई लेकर थर्टी डे का, उसके पास ही मैंने ऊपर में बुक किया था। अगर वो वहाँ बुक नहीं करता तो और भी मुझे अच्छा प्रॉफिट मिलता, और भी ऊपर के साइड में प्रॉफिट आया, मुझे लगता है तब अस्सी नब्बे हज़ार के आसपास का प्रॉफिट रहता मेरे ख्याल से। देखते हैं कहाँ तक चलता है अभी, और ठीक ठाक चल रहा है, इंजॉय कर रहा हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। प्रॉफिट यही है, तीस है, इकतीस हज़ार का हो चुका है। मुझे लग रहा है सात आठ सौ से ऊपर जाना चाहिए ये कॉल ऑप्शन, तो मुझे एक भयानक प्रॉफिट होगा, महाभयानक प्रॉफिट होगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों अब रिकॉर्डिंग बंद करता हूँ और समय एक बज के संतावन मिनट हो रहा है। आप जैसा कि देख ही रहे, मस्त प्रॉफिट के साथ बना हुआ हूँ, इंजॉय कर रहा हूँ एक्सपायरी को, कोई टेंशन वाली बात नहीं। यहाँ से जब ये बाउंस किया ना, मैंने पकड़ा और वहाँ पर से ट्रेड किया। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए, और तीस हज़ार का प्रॉफिट मैंने बना लिया है, बहुत बहुत धन्यवाद। बैंक निफ्टी में छियालीस हज़ार का प्रॉफिट चलता हुआ नजर आ रहा है, अड़तालीस एक बार कहना साठ साठ के अंठावन के हज़ार के आसपास में हो गया, तो मस्त आया था, मतलब गर्दा उड़ा दिया था। तो चलिए रिकॉर्डिंग बंद करता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।